इंडोनेशिया को चावल की फसल में संभावित कमी का सामना करना पड़ रहा है और इसके परिणामस्वरूप 2024 के लिए आयात में वृद्धि हो रही है, क्योंकि एक तीव्र अल नीनो मौसम पैटर्न के कारण एक गंभीर सूखे के कारण होता है। वाडियोनो जैसे इंडोनेशियाई किसानों के लिए विशिष्ट रोपण का मौसम, जो जावा के क्लैटन रीजेंसी में एक छोटे से चावल के खेत का संचालन करता है, नवंबर से जनवरी तक विलंबित हो गया है, क्योंकि वे बारिश के आने का इंतजार कर रहे थे। गीले मौसम की शुरुआत के बावजूद बारिश अपर्याप्त रही है, जिससे फसल के स्वास्थ्य पर चिंता बढ़ गई है। दुनिया के चौथे सबसे बड़े चावल उपभोक्ता इंडोनेशिया में मार्च से अप्रैल की अपेक्षित चरम फसल अवधि को अब देश के प्रमुख चावल उत्पादक क्षेत्र जावा में कम वर्षा के स्तर के कारण एक महीने पीछे धकेल दिए जाने का अनुमान है। इस देरी और कम बारिश के कारण मुख्य अनाज के लिए उम्मीद से भी बदतर पैदावार की भविष्यवाणी की गई है। परिणामस्वरूप 2024 में 32 मिलियन मीट्रिक टन चावल उत्पादन का इंडोनेशियाई सरकार का प्रारंभिक पूर्वानुमान अब पिछले वर्ष की तुलना में जनवरी और फरवरी के उत्पादन में 46 परसेंट की कमी का संकेत देने वाले अनुमानों से प्रभावित है, जिसमें केवल 2.25 मिलियन टन की उम्मीद है। अंतर्राष्ट्रीय अनाज परिषद ने भी 2023 में फसल कम होने के बाद इंडोनेशियाई चावल उत्पादन में गिरावट का अनुमान लगाया है। विश्लेषक पीटर क्लब ने उल्लेख किया कि अल नीनो ने इंडोनेशिया को काफी प्रभावित किया है, जिससे वर्षा में कमी आई है और 2024 के लिए देश के आयात को औसत से ऊपर रखने की संभावना है। 2023 की अंतिम तिमाही में चावल से बोया गया क्षेत्र 2.91 मिलियन हेक्टेयर तक गिर गया, जिससे 3.53 मिलियन हेक्टेयर का लक्ष्य चूक गया। किसान और मछुआरा संघ केटीएनए के प्रमुख जुलहरमन जुस्मान के अनुसार इंडोनेशिया के लगभग 35 परसेंट चावल उगाने वाले क्षेत्र सिंचाई के लिए बारिश पर निर्भर हैं। कमी को दूर करने के लिए इंडोनेशिया ने 2024 के लिए 2 मिलियन टन चावल के आयात को मंजूरी दे दी है, जिसमें एक चौथाई मार्च तक आने की उम्मीद है। यह 2023 में लगभग 3.06 मिलियन टन के रिकॉर्ड आयात का अनुसरण करता है। आयात बढ़ने से उपभोक्ता कीमतों में वृद्धि होने की संभावना है, क्योंकि थाईलैंड और वियतनाम जैसे प्रमुख निर्यातक देशों में चावल की लागत बढ़ रही है। जनवरी में इंडोनेशियाई चावल की कीमत चौदह हजार सात सौ तिरसठ रुपये प्रति किलोग्राम थी, जो पिछले वर्ष की तुलना में पंद्रह दशमलव छह परसेंट अधिक है। पिछले साल शुरू किया गया एक सरकारी कार्यक्रम, जो 22 मिलियन निम्न आय वाले परिवारों को मासिक रूप से 10 किलोग्राम चावल प्रदान करता है, ने कुछ तनाव को कम करने में मदद की है। हालांकि निम्न मध्यवर्गीय श्रेणी में आने वाले परिवारों को इस योजना में शामिल नहीं किया गया है। Bureau report, Market Times TV.